चलिए बनाते हैं बेशन की दानेदार लड्डू देख सकते हैं यहाँ पर कितना अच्छा बना यूद चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं यहाँ पर जहिलीव मैं इसमें आदा कोटील घर का बेशन लेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से अभी यह थोड़ा थोड़ा टाइट होना अश्टार्ट करेगा एबजॉर्ब करेगा घी को फिर जब रिलीज करेगा तो डिला होगा आप यहां पर देख सकते हैं इनको अच्छे से भूने कलर चेंज होने तक देख सकते हैं आप यहां पर लॉफ लेम पे भूने देखिए रिलीज किया तो धेला हो गया आप देख सकते हैं यहां पर अब इसमें ड्राइफ रूट डाले अपने मन पसंद यहां पर मैं बदाम काजू ली हूँ अब यह अब फिर से टाइट होना इस्टार्ट करें जब पैन छोड़ने लगे तो समझ जाएंगे कि यह हो गया है कलराना इस्टार्ट हो गया है देख सकते हैं यहां पर अब यहां पर भूरा डालेंगे देन मिक्स करेंगे देख सकते हैं यहां पर कितना मतलब अच्छे से हो रहा है चलाते रहे आप इनको यह चोड़ने लगा है कि यह पकने लगा है देख सकते हैं कलर आना स्टार्ट हो गया है देखिए कि इतना अच्छा कलर आया है देन इसको प्लेग में टांसफर करेंगे यहां फिर से बूरा डालेंगे देन मिक्स करेंगे अच्छे से यहां पर मैं मिक्स कर रही हूँ देख सकते हैं कितना अच्छा दानेदार बेशन का लड़ू बन रहा है यह देखिए आप दानेदार बेशन की लड़ू बन के तयार है वीडियो पे नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करें लाइक सेयर करें थैंक यूद्